हमारे देश को आजाद हुए 76 साल हुए लिकिन कई चीजों में हमको अभी आजादी नहीं मिली जैसे के सरकारी दफ्तरों में दुश्वारियां, प्रेशानियां, बदिंतजामियां हमने आजादी की जंग इसलिए लड़ी थी ताके हमारी आने वाली पीडियों की जिंदगी आसान हो सके ना कि इसलिए के वो जगा जगा पर सरकारी दफ्तरों में धके खाएं परिशानियों का सामना करना पड़े शीदी आजम सرदार भगत सिंग जी के सपनों को साकार करने के लिए पंजाब सरकार ने फैसला किया है कि पंजाब के लोगों को अब सरकारी दफतरों के चक्र नहीं लगाने पड़ेंगे बलके सरकारी दफतर खुद चलके लोगों के घर पर आएं अब सरकारी दफ्तरों के चक्कर काटने की जरूरत नहीं बस डाइल करें 1076 और सरकारी सोविधाएं अपने घर पर ही पाएं पंजाब की भगवंत मान सरकार आपके द्वार बस्तरों के चक्कर काटने की जरूरत नहीं बस्तरों के चक्कर काटने की जरूरत नहीं बस्तरों के लगवंत मान सरकारी आपके ताइल सरकारी प्रें थाएं झाल झाल सब्सक्राइब करें यूटूब पर सचको हिंदी चैनल और बैल आइकन दबा कर पाई लेटस्ट अपडेट सबसे पहले